नमस्कार दोस्तों, आपका sanjeev travel vlog में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं amarnath yatra हम कम खर्च में कैसे करें, क्योंकि हमारे पास बार बार फ़ोन आ रहे हैं कि सर जी कोई ऐसी वीडियो बनाइए जो amarnath yatra में हम केवल तीन चार हज़ार रुपये में amarnath yatra कंप्लीट करके आ जाएं। दोस्तों इसलिए आज ये वीडियो इन लोगों के लिए है जिनका बजट बहुत कम है और वो 2023 में amarnath yatra करना चाहते हैं, वो भी कम बजट में। दोस्तों जैसे जैसे मैं बताऊंगा केवल आपको वैसे ही करना है, क्योंकि जो यात्रा मैंने करी है वो भी मैंने बहुत ना के कम बजट में करी है। मैंने पैंतीस सौ रुपया में amarnath yatra पूरी कंप्लीट कर दी थी। टोटल आपका वैष्णो देवी, शिव खोड़ी और आपके amarnath yatra टोटल मैंने पैंतीस सौ रुपये में फाइनल कर ली गई थी। इसलिए आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जब आप 2023 में amarnath yatra करोगे तो आप बहुत कम बजट में कैसे कर सकते। दोस्तों आप किसी भी शहर में रहते हो या किसी भी राज्य में रहते हो, आपको सबसे पहले आना है दिल्ली, या फिर आपकी कोई नज़दीक कोई रेलवे स्टेशन है तो आप यहाँ से भी आप सीधा आराम से जम्मू तवी पहुंच सकते हैं। अगर आपके आसपास में कोई नहीं है रेलवे स्टेशन, कुछ भी नहीं है, तो आप दिल्ली आ जाएं और दिल्ली से सीधे आपको ट्रेन मिल जाएगी आपका जम्मू तवी के लिए, क्योंकि सबसे पहले आपको जम्मू तवी आना है। जो जम्मू तवी का जो किराया है दिल्ली से वो तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपया होता है। अगर आपको बढ़िया बढ़िया में जाओगे एसी वाले में तो आपका ज़्यादा लगेगा। हम बात कर रहे हैं कम बजट की, तो तीन सौ रुपया आपका आने और जाने का। अगर आप वापसी आओगे तो आपको जब भी साढ़े तीन सौ के आसपास लगेगा और जाने का भी साढ़े तीन सौ, तीन सौ के आसपास में रहता है। दोस्तों जैसे ही आप जम्मू तवी पहुंचोगे तो आपका जम्मू तवी से जैसे ही बाहर निकलोगे आप रेलवे स्टेशन से, तो आपको वहाँ से बहुत सारे टेम्पू बस मिल जाएंगी जो आपको भगवती नगर पहुँचेंगी, क्योंकि भगवती नगर से ही amarnath yatra के लिए बस चलती है, क्योंकि डायरेक्ट बस नहीं चलती हैं। इसलिए आप, आपको सबसे पहले भगवती नगर पहुंचना होगा। तो जो जम्मू तवी से जो भगवती नगर का जो किराया होता है वो सौ रुपये के आसपास में रहता है, ठीक। तो सौ रुपये आपका ये हो गया। अब हम पहुंचते हैं भगवती नगर। अब भगवती नगर पहुंचने के बाद में सबसे पहले आपको करना होता है जो आपका जो बस है amarnath yatra के लिए वो बुक करनी होती है। तो इसको जो किराया रहता है वो छः सौ, सात सौ और एक हज़ार रुपये। तो हम एक हज़ार रुपये मोटा मोटा मान के चलते हैं। तो एक हज़ार आपका हो गया आने जाने, क्योंकि एक बार दोनों ही बुक हो जाएंगे। दो हज़ार रुपये तो आपका ये हो गया। अब बात करते हैं आपका खाने खर्चा का। दोस्तों जैसे आप जम्मू तवी से निकल के भगवती नगर आओगे तो भगवती नगर से लेकर और आपकी amarnath yatra गुफा तक टोटल आपको भंडारे ही भंडारे मिलेंगे। टोटल भंडारे फ्री हैं, इसलिए आपका एक रुपया भी अलग से खर्च नहीं होगा। अगर आप अपनी जेब से कोई कुछ और चीज़ लेना चाहते हैं या खाना चाहते हैं तो आप खर्च कर सकते हैं, नहीं तो आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होगा, क्योंकि भगवती नगर से लेकर और amarnath गुफा तक टोटल भंडारे भंडारे लगे हुए हैं। इसलिए जो आपका amarnath yatra का जो खाने खर्चा आएगा वो है आपका जीरो, इसमें कुछ नहीं है। अगर अपनी मर्ज़ी से आप कुछ खाना चाहते हो वो आपकी बात अलग है, ठीक। अब हम पहुंचते हैं भगवती नगर से डायरेक्ट amarnath yatra हमें बस उतारेगी पहलगाम। अगर आप पहलगाम से यात्रा करना चाहते हैं आपको पहलगाम उतारेगी, और अगर आप बालटाल से यात्रा करना चाहते हैं तो आपको बालटाल उतारेगी। दोस्तों आपको जो बस उतारेगी वो आपको रात को उतारेगी, सुबह को मॉर्निंग में चलेगी वो आपके दो या तीन की बजे के आसपास, रात को दो तीन बजे के, और तुरंत वो बारह तेरह घंटा में आपको शाम को पहलगाम या बालटाल उतार देगी बस। ठीक, उतारने के बाद में हम बहुत सारे आपको टेंट मिल जाएंगे और बहुत सारे आपको कमरे मिल जाएंगे। जो आपको टेंट का जो किराया रहता है वो मुश्किल से मुश्किल से दो सौ रुपये या ढाई सौ रुपये एक रात का। अगर आप होटल लोगे, अगर मान के चलिए आप दस पंद्रह लोग हो तो आप एक होटल में कमरा लें, इसमें भी कम से कम सौ डेढ़ सौ रुपये एक आदमी पड़ जाते हैं दोस्तों। ठीक, तो आपको पहलगाम से जो लोग यात्रा करना है उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि जो लोग बालटाल से यात्रा करेंगे वो तो एक दिन में ही यात्रा करके वापसी आ जाएंगे। तो इनका आने जाने का, जो लोग बालटाल से जाएंगे उनको तो जब आपकी amarnath yatra बस पहुंचेगी, तो जैसे आपका भगवती नगर से बस पहुंचती है बालटाल, तो एक रात तो आपका वो हो गया जो आप रुकोगे होटल में, और जैसे ही आप वापसी हो गए लौट के, क्योंकि सुबह को जाओगे और शाम को वापसी हो जाओगे, तो एक आपका वो हो जाएगा, तो आपको दो दिन आपको रुकना पड़ सकता है बालटाल में। ठीक, फिर हम बात करते हैं जो लोग पहलगाम से जाना चाहते हैं उनका क्या। देखो, जैसे ही आप पहलगाम आओगे तो पहलगाम से आपको जाना पड़ेगा आपको चंदनबाड़ी, जो चंदनबाड़ी जहाँ से कि amarnath yatra के लिए जो आपकी यात्रा स्टार्ट होती है, तो आपको चंदनबाड़ी आपको कम से कम पचास या साठ रुपये में आराम से आप पहुंच जाओगे, क्योंकि पहलगाम से और चंदनबाड़ी से बहुत ज़्यादा आपकी सुविधा है। छोटे छोटे टेम्पू हैं, वैन हैं, कार हैं जो पचास साठ रुपया लेती हैं और आप चंदनबाड़ी पहुंच जाओगे और सीधा आप यात्रा करोगे amarnath yatra, जो कम से कम आपका एक दिन या दो दिन की यात्रा रहती है। दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक बात यह है कि जो लोग पहलगाम से यात्रा कर रहे हैं, अगर आपको कम बजट में यात्रा करना तो आप कोशिश करें कि आप जितनी जल्दी ज़्यादा यात्रा करोगे उतना आपको बढ़िया रहेगा, क्योंकि जब हमने यात्रा करी थी तो केवल हमने रास्ते में एक बार ही टेंट लिया था। अगर आप दो बार करोगे तो आपको दो दिन आपको टेंट लेना पड़ेगा। तो आप कोशिश करें कि आप जो आपका पोस्ट पत्री जो भंडारा होता दिल्ली वालों को बहुत बड़ा, आप रात वहीं रखें। हाँ, आपका रहना खाना सब कुछ आपका बिल्कुल फ्री है। अगर आप पोस्ट पुत्री से आप पीछे रुकोगे आप, तो आपको जो टेंट का किराया है वो साढ़े तीन सौ और ढाई सौ रुपये के आसपास में आपको देना होगा। इसलिए अगर आप अपने जो बजट है उसमें कम करना चाहते हैं तो आप कोशिश करें कि जो दिल्ली वालों को जो भंडारा है पोस्ट पुत्री का, जो amarnath गुफा से दो किलोमीटर पीछे है, आप वहीं रुकें, क्योंकि आपका यहाँ भंडारा बहुत बड़ा भंडारा लगता है दिल्ली वालों का, और आपके रहने की सुविधा ही बिल्कुल आपको फ्री मिल जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद में जब आप आगे बढ़ोगे अगली सुबह, तो आप सीधी यात्रा करोगे amarnath yatra के लिए गुफा तक। और गुफा से जैसे ही आप यात्रा करने के बाद में सीधे आप बालटाल से वापसी आ जाओगे, और बालटाल से वापसी आने के बाद में आराम से आप सीधा प्रस्थान कर सकते हो भगवती नगर के लिए। और भगवती नगर से फिर वही आपका जम्मू तवी, और जम्मू तवी से जहाँ से आप आए हो। तो ये मोटा मोटा मान के चलिए आप कम से कम चार हज़ार के आसपास या पाँच के आसपास आप आराम से यात्रा कर सकते हैं दोस्तों। जो आपका होटल का जो खर्चा है आपका केवल टेंट का, जब आप पहलगाम या बालटाल में तो मुश्किल से मुश्किल आप हज़ार से पंद्रह सौ के बीच आराम से मान के चलिए होटल का किराया, क्योंकि खाने का खर्चा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इसलिए आपका आराम से केवल पाँच हज़ार से बहुत नीचे चार या हज़ार के तीन हज़ार के बीच में आपकी यात्रा आराम से हो जाएगी। आप और भी कोई खर्चा बिल्कुल ना करें दोस्तों। केवल आप जैसे आपका ट्रेन खर्चा आना जाना हो गया ट्रेन का, उसे जोड़ लें, और फिर आपका भगवती नगर हो गया आने जाने का, उसे जोड़ लें। उसके बाद में आपका भगवती नगर से हो गया अमरनाथ गुफा तक, उसका आने जाने का जोड़ लें। और आपका अमरनाथ amarnath yatra में जो भी आपका टेंट का खर्चा है, रहने का खर्चा, आप इसे जोड़ लें, तो आपका तीन चार हज़ार रुपये में आराम से amarnath yatra हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप केवल चार पाँच हज़ार रुपये ही amarnath yatra के लिए लेके जाओ, एक या दो हज़ार रुपये आप एक्स्ट्रा लेकर जाओ, क्योंकि हो सकता है कि amarnath yatra किसी कारणवश एक दो घंटे के लिए, एक दिन के लिए बंद हो जाती है, तो इसलिए हो सकता है कि आपको एक्स्ट्रा रुपया खर्च करने पड़े। तो इसलिए आप एक या दो हज़ार रुपये अपने एक्स्ट्रा लेकर ज़रूर जाएं। ये नहीं कि अगर हम पाँच हज़ार रुपये लेके जा रहे हैं तो पाँच हज़ार में हमारी यात्रा हो जाएगी। पाँच हज़ार में हो सकता है कि आपके तीन चार हज़ार रुपये लगे और बाकी वापसी आ जाएं। इसलिए आप थोड़ा सा अपना पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लेकर जाएं, एक्स्ट्रा नहीं टोटल पाँच छः हज़ार अपने साथ लेकर जाएं और तीन चार हज़ार में आप आराम से यात्रा कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें। हर हर महादेव।